27 सितंबर 2014 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी ने United Nations General Assembly में अंतराश्चे योग दिवस की शिरुवात करने का प्रस्ताव रखा मुझे भारत के प्रधानमंत्री का स्वागत करते हुए बड़ा हर्श हो रहा है आधरनिये प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी मैं आज एक और विशे पर भी ध्यान आकर सित करना चाहता हूं जब हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं हम होलिस्टिक हेल्थ केर की बात करते हैं हम प्रकुर्दी के साथ जूड़ने की बात करते हैं हम जब बैक टू बेसिक की बात करते हैं तब मैं उस विशे पर आज वि योग मन व शरीर विचार व कर्म संयम व उपलब्दी की एकात्मता का तथा मानव व प्रकूति के बेच सामन जसका मूर्त रूप है यह स्वास्थ व कल्यार का समग्र द्रश्टिकोन है योग केवल व्यायाम भर न होकर अपने आप से तथा विश्व व प्रकूति के साथ ता में सहायक हो सकता है आईए हम एक अंतर राष्टिय योग दिवस को आरम करने की दिशा में कार्य करें योग के शुरुवात के चिंध 5,000 साल से भी पहले सिंधु सरस्वती घाड़ी की सभ्यता में मिलते हैं पुरा तत्ववेताओं को ऐसे उकेरे गए द्रश्य, मोहरें और चीजें मिली जिन पर योग जैसी मुद्राएं और अभिवादन आदी मौजूद थे और जो बाद में मिले पशुपती, टूद्र और भगवान शिव के विवरणों से मेल खाते थे योग शब्द संस्कृत का है और लगभग एक हजारी सापूर वाले वैदिक काल में आम चलन में आया ये शब्द युज से निकला है जिसका मतलब है बांधना, चीजों को एक जगा लाना, संयोजित करना या थामना योग पूरे भारत में ही काफी जाना पहजाना था और इसका जिक्र फिर वैदिक रंथों में मिलने लगा विशेश कर उपनिशद में और उस दौर की बौध और जैन सिक्षाओं में भी उपनिशदों में चार तरहा की योग बद्धतिया है मंत्र यानि पवित्र ध्वनियों को बार बार उच्चारन करना परम शक्ती से संपर्ग जिसे लए या भक्ती संबंध कहते हैं हट या आंतरिक उर्जा को चैनलाइस करना और राज योग इसे ही ध्यान या अश्टांग योग भी कहा गया दूसरी सदी इसा पूर्व में योग के संदेशों को एक लिखित ग्रंद का रूप दिया गया था जिसे पतंजली के योग सूत्र कहा जाता है अब योग के बारे में बताते हैं योग का मतलब है मस्तिश में मौजूद सामक्री में आरहे परिवर्तनों को स्थिर करना ताकि व्यक्ति को अपनी सच्ची और वास्तविक स्थिती का अनुमान हो सके पतंजली के अनुसार योग का उद्देश है भौतिक जगत से जुड़े लगाव पर विजय पाना ताकि अपनी सच्ची चेतना को प्राप्त किया जा सके तेत्रिय उपनिशद के अनुसार व्यक्ति कोशों की पात सदहों से बनता है जो एक साथ मिलकर काम करता है जब ये कोश असंतुलित हो जाते हैं तो फिर इससे उत्पन होते हैं रोग, असामन जस्य और स्वास्थे में गड़बड़ी लेकिन जब योग के जरिये इन्हें एक साथ लाया जाता है तो उससे प्राप्त होता है संपून स्वास्थे, ध्यानस्त मस्तिश्क और विशुद्ध आनंद कोशों को नियोजित करने और सामन जस्य को बहाल करने के लिए पतंजली ने योगियों के लिए एक प्रणाली सुझाई, जिसे अश्टांग या आठ अंगों वाला मार्ग कहा जाता है भारत के लंबे इतिहास के दोरान योग रोज मर्रा के जिंदगी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रहा है और ज्यादत धर्मों और विचारधाराओं ने अपने अनुष्ठानों और तौर तरीकों में इसकी पद्धतियों का उप्योग किया है मध्य योग में दो महान भारतिय अध्यापकों ने योग की पद्धति को पुनर जीविद किया आठवी सदी में आदी शंकरा ने उपनिशदों और योग को फिर से लोगप्रिया बनाया और नाच संप्रदाय के गोरक्षिनात ने भी लगभग इसी समय हट योग को फिर से बहाल किया 1890 के दशक से भारत के कई अध्यापक योग को दुनिया के सामनी लाए जैसे की 1893 में स्वामी विवेकानन्द जिन्होंने दुनिया का परिचय वेदान्द और राज योग से कराया और 1920 में स्वामी योगानन्द ने दुनिया को क्रिया और कुंडलिनी योग से परिचित कराया स्वामी शिवानन्द, स्वामी रमा, स्वामी सचीदानन्द, स्वामी कुवालयानन्द, श्री योगींद्र जी और अन्य महान योगियों ने योग के गहरे पहलूं का पूरी दुनिया में प्रचार प्रसार किया बीस्वी सधी के एक बेहत प्रभावशाली योग गुरू थे श्री कृष्णा माचारिया। उनके विद्यार थे BKS अयंगर, के पत्तिभा जोयस और उनके पुत्र देसिक अचारिया योग के तीन प्रमुक प्रचारक बने और उन्होंने योग को पुरी दुन्या में फैलान में मदद की। आज योग इन शुरुवाती अग्रणी लोगों से कहीं आगे निकल चुका है। श्री श्री रवीशंकर, पुझ्य स्वामी जी, बाबा राम देव, स्वामी निरंजन और सत्गुरू जग्गी वासुदेव जैसे योग गुरू पुरी दुनिया में क्लासि करने की शक्तियों के बारे में लोग हजारों साल से जानते हैं। और आयरवेद के साथ मिलकर ये भारत में बीमारियों को रोकने, चेतनता को और बढ़ाने, तथा तंदुरुस्ती को ठीक रखने के सिलसले में बेहद महत्वपून रहा है। साथ ही ये योगी को स्वतंतरत भी देता है। कहीं ज्यादा संतुलित और सामन जस्यपून हो जाए। योग करने वाले लोग कहीं ज्यादा चेतनु भोकता, बेहतर इंसान, परिया वरण के प्रती ज्यादा जागरूक और अच्छे नेता बन जाते हैं। यही योग की शक्ति है। और ये केवल दुनिया का कल्ल्यान ही कर सकता है। कर सकता है।